Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है StudyGlows पर और Daily Current Affairs का सेशन में आप सभी लोगों का स्वागत है। आपकी शिकायतें, आपकी मानसिक जो स्थिति है उसको मैं समझ सकता हूं। दो दिन से आप लोगों को Current affairs का सेशन नहीं मिला होगा, सर्च किया होगा आप लोगों ने, pdf नहीं मिल पा रही है, सारी समस्या मैं आप लोगों की जान पा रहा हूं, लेकिन कुछ सामाजिक अव्यवस्थाओं के चलते मैं उनके अंदर उलझा हुआ था, इसीलिए मैं सबसे पहले आप लोगों से माफी चाहता हूं कि मैं सेशन नहीं लेके आ सका दो दिन के लिए, लेकिन अब जो है वो हम लोग कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो चलिए, देर आए दुरुस्त आए, जो भी है वो अच्छा है, कोई शिकायतें नहीं है, कोई गिला नहीं है, कोई शिकवा नहीं है। शुरू करते हैं हम लोग Daily Current Affairs का सेशन को। सबसे पहले आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हो, जो भी आपकी Queries है मुझे पूछ सकते हो। उसके साथ में ही लेक्चर की pdf आप लोगों को यहां से डाउनलोड करके सेव कर लेनी है। क्या कहा मैंने? pdf को सेव कर लेना है, क्योंकि वापस से रिवीजन के अंदर ये सारी pdf आप लोगों के काम में आने वाली है। इसके साथ में ही आज से आप लोगों के लिए कोई जो है वो अपलोड कर दिया जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई जरूर आएगा आप लोगों के लिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। Recently Miss Trans Global Universe 2021 का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय जो है वो कौन बन चुकी है? अब यहां पर ना तो महिला लिखा हुआ है ना पुरुष लिखा हुआ है, इसका मीन्स है तो यहां पर आप लोग देख लीजिए। सबसे पहले समझिए कि वर्ड्स को, यहां पर ट्रांस जो वर्ड यूज किया गया है, बेसिकली इस वर्ड को हम लोग समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आप लोगों को कई बार प्रॉब्लम होती है। जैसे दो वर्ड यूज किए जाते हैं, एक तो होता है ट्रांसजेंडर और एक होता है ट्रांससेक्सुअल। दोनों वर्ड जो हैं उनको हम लोग क्लेरिफाई करेंगे। यहां पर आंसर क्या रहेगा? श्रुति सितारा जो है ये करेक्ट आंसर है। केरल से ये बिलोंग करती है और इन्होंने इस खिताब को, यूनिवर्स के खिताब को जीत लिया है, ठीक है। पहली भारतीय हैं। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आ सकता है एग्जाम में। बढ़ते हैं हम लोग आगे। केरल की एक ट्रांसजेंडर महिला ने इतिहास रच दिया है। तो यहां पर अब ट्रांसजेंडर महिला हम लोग वर्ड काम में ले रहे हैं, इस वर्ड को हम लोग समझेंगे और कहां की है ये? केरल की रहने वाली है। ट्रांसजेंडर क्या होता है? देखिए, सबसे पहले ट्रांसजेंडर जो है वो दो टाइप के रहते हैं। एक तो हम लोग कहते हैं मेल फ्रॉम फीमेल, ठीक है, एम एफ, ठीक है, मेल फ्रॉम फीमेल, और एक होता है फीमेल फ्रॉम मैन। ये दो वर्ड जो है दो टाइप के ट्रांसजेंडर्स होते हैं। ट्रांसजेंडर में क्या होता है कि यदि हम लोग मेल ट्रांसजेंडर की बात करें तो उस पुरुष को कहा जाता है जो महिला के रूप में पैदा हुई है, लेकिन टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन होता है उसकी अधिकता के कारण और और भी कई उसमें गुण पाए जाने के कारण पुरुष के तौर पर उसे पहचाना जाता है। उसे ही क्या कहते हैं, मेल ट्रांसजेंडर कहा जाता है।
जैसे आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर एक ऐसा एग्जाम्पल बताइए कि इंडिया के, मैं आपको थोड़ा हिंट दे रहा हूं, इंडिया का ही वो एग्जाम्पल है। स्पोर्ट्स के अंदर कई उन्होंने अवार्ड्स जो है वो हासिल किए हैं, कई मेडल्स उन्होंने जीते हैं। वो जो है वो मेल ट्रांसजेंडर के रूप में जानी जाती हैं। मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन है। तो दोनों आप लोग समझ चुके हैं। तो यदि मान लीजिए कि किसी ने पुरुष के रूप में जन्म लिया है और उसके तौर तरीके महिला के रूप में है तो उसे फीमेल ट्रांसजेंडर यहां पर कहा जाएगा। आगे बढ़ते हैं। पुतिन भाई साहब जो है वो कुछ भारत के साथ में बहुत सारी डील जो है वो कर बैठे हैं और यहां तक कि इन्होंने केवल छह घंटे के अंदर ही छह हजार करोड़ का जो बिजनेस है वो करके यहां से रवाना हो गए हैं। पहले तो रशिया जो है वो एकमात्र ऐसा कंट्री है 1947 के अंदर सबसे पहले भारत को एज ए कंट्री रिकॉग्नाइज जो किया था वो रशिया के द्वारा ही किया गया था। तो भारत सबसे पहले पहचाना गया था किसके द्वारा? रशिया के द्वारा। उसके बाद में जो अदर कंट्रीज हैं उन्होंने भारत को एक देश की तरह, एक नेशन की तरह दर्जा दिया था। यहां से एक बात क्लियर हो रही थी 1947 के अंदर कि भारत जो है वो साम्यवादी रुख जो है यानी कि कम्युनिस्ट देशों की तरफ आगे बढ़ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। कुछ समय बाद ही हम लोगों ने नॉन अलाइंड मूवमेंट जो है इसकी शुरुआत की। पहली इसकी मीटिंग जो है वो इंडोनेशिया के अंदर की गई थी नॉन अलाइंड मूवमेंट की। और अब जो है वो भारत और रूस का वार्षिक शिखर सम्मेलन आयोजित कहां पर हुआ है? न्यू दिल्ली के अंदर। तो भारत और रूस जो है वो बहुत पुराने मित्र हैं। अच्छा, पुतिन जो है वो 21वीं बार भारत आए हैं। अब जो है उन्होंने मोदी जी को इनवाइट कर लिया है कि वो 22वीं बार रशिया के अंदर आए और वहां पर वापस एक शिखर वार्ता जो है एनुअल समिट ऑर्गेनाइज करवाई जाए। दो आप लोगों को यहां पर याद रखने हैं कि दो इंपॉर्टेंट कॉरिडोर हैं। सबसे पहला कि एक कॉरिडोर तो शुरू होगा इंडिया के मुंबई से, जो कि जाएगा कहां तक? नॉर्थ में मॉस्को तक। ये दो आप लोगों को याद रखने हैं। एक तो हो गया ये वाला फर्स्ट कॉरिडोर, दूसरा कॉरिडोर जो है वो है कोलकाता से, कोलकाता से और रशिया का पूर्वी रशिया के अंदर एक महत्वपूर्ण शहर है ईस्टर्न रशिया के अंदर, वहां तक ये दूसरा कॉरिडोर जाएगा। तो दोनों के बीच में एक तो ये एमओयू जो है वो साइन हुआ है। दूसरी बात कि भारत और रशिया के बीच में एक एमओयू साइन और हुआ है जिसमें 203, 203, इसको 203 कहा जाता है। ये जो राइफल है ये भारत के अंदर मैन्युफैक्चरिंग होंगी अमेठी में, अमेठी के अंदर इसकी मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी। लगभग 6 लाख जो राइफल्स हैं इनकी मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी और इनकी कीमत जो है वो लगभग 5000 करोड़ के आसपास बताई जा रही है कि इतना पैसा जो है वो इसके अंदर लगेगा। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि सब की सब जो है वो मेक इन इंडिया के तहत भारत के अंदर ही निर्मित की जाएगी। और क्या हुआ इस मीटिंग के अंदर? इस मीटिंग को टू प्लस टू वार्ता पहली बार रशिया के साथ में टू प्लस टू वार्ता भी कहा गया। अच्छा, यहाँ पर इसका मीन्स क्या है अब? इसका मीन्स ये है कि इसमें defence minister plus foreign minister, फिर अदर कंट्री के डिफेंस मिनिस्टर और फिर फॉरेन मिनिस्टर जो है, ये दोनों इसके साथ में मीटिंग करते हैं। ठीक है, तो जब ये मीटिंग कंडक्ट करवाई जाती है तो इसे ही टू प्लस टू वार्ता कहा जाता है। भारत ऐसी मीटिंग जो है वो रशिया के साथ में पहली बार अभी की ही है। इसके बाद में जापान के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ और यूएसए के साथ में टू प्लस टू वार्ता जो है वो भारत करता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना। जो व्लादिमीर पुतिन हैं, इन्होंने अपने आप को 2036 तक 2036 तक रशियन प्रेसिडेंट जो है ये अनाउंस कर दिया है और इसके साथ में ही एक बिल जो है उसको भी पास करवा दिया है फ्रॉम रशियन पार्लियामेंट। तो 2036 तक व्लादिमीर पुतिन अपने पद पर बने रहेंगे। यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि दोनों देशों के बीच में 21वां वार्षिक शिखर सम्मेलन जो है इसका आयोजन करवाया गया है और व्लादिमीर पुतिन जो है वो 6 दिसंबर को पार्टिसिपेट कर चुके हैं इसके अंदर, 6 दिसंबर को 6 घंटे के लिए। महत्वपूर्ण बात देखिए, अब अमेरिका जो है वो एस फोर हंड्रेड से थोड़ा सा तिलमिलाया हुआ है। क्या कह रहा है अमेरिका? अमेरिका कह रहा है कि भैया कभी तो आप हमारी तरफ रहते हो, कभी आप रशिया से एस फोर हंड्रेड मंगाते हो। तो बेशक यहां पर यूएसए जो है इसको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम थी एस फोर हंड्रेड से। ये एस फोर हंड्रेड जो है वो एयर डिफेंस सिस्टम है, दुश्मन देश की मिसाइल को हवा के अंदर ही मार गिराता है। तो भारत इसको लेकर थोड़ा सा पावरफुल जो है वो अब बन जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम हो रही है यूएसए को, प्रॉब्लम हो रही है चाइना को, क्योंकि उनको ये लगता है कि भारत जो है वो ऐसे हथियारों को लेकर अब आगे आने वाले भविष्य में शक्तिशाली देश जो है वो बन सकता है। अच्छा, इसके साथ में, इसके साथ में एक के two not three, two not three इसको कहा जाता है। ये असॉल्ट राइफल जो है, जैसे अभी हम लोग जो राइफल यूज करते हैं उसकी रेंज काफी कम होती है, लेकिन ये जो रेंज है ए के टू नॉट थ्री की, उससे डबल दुगनी रेंज जो है वो टू नॉट थ्री की बताई जाती है। हम लोग बहुत पुरानी रशियन जो है वो राइफल्स यूज करते हैं। अब इसका वेन्यू क्या रहा है? न्यू दिल्ली जो है वो वेन्यू रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए आप लोग, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की नई अध्यक्ष कौन बनी है? एन एच ए आई, एक ऐसी अथॉरिटी जो कि भारत के अंदर नेशनल हाईवे को डेवलप करने के लिए जानी जाती है। अलका उपाध्याय इसकी अध्यक्ष बनी है।
बहुत ही महत्वपूर्ण अथॉरिटी है भारत में विकास के लिए। अलका उपाध्याय को अध्यक्ष जो है वो अपॉइंट किया गया है। मध्य प्रदेश की 1990 बैच की आईएएस ऑफिसर है, ठीक है। तो शनिवार को शनिवार को क्या हुआ है कि बड़ा फेरबदल देखा गया है प्रशासनिक सेवाओं के अंदर। स्थापना की गई है 1995 के अंदर, मुख्यालय है न्यू दिल्ली में और अध्यक्ष अलका उपाध्याय को बना दिया गया है। एक्वेरिन अभ्यास 2021 भारत और किस देश की सेनाओं के बीच में हुआ है? अच्छा, ये जो देश है वो एक आइलैंड कंट्री है। ये जो देश है उसके भारत के साथ में अच्छे रिलेशन है और रिसेंटली ही भारत, मालदीव और श्रीलंका, भारत है, मालदीव है और श्रीलंका, तीनों ने मिलकर एक अभ्यास और किया था। वो कौन सा अभ्यास है? दोस्ती अभ्यास। बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या होगा? मालदीव जो है ये इसका करेक्ट आंसर है। तो दोस्ती युद्ध अभ्यास भी रिसेंटली भारत, श्रीलंका और मालदीव के बीच में देखा गया था। और मालदीव के अंदर एक आइलैंड है अड्डू आइलैंड, और अड्डू आइलैंड जो है वो भारत के द्वारा विकसित किया जा रहा है मालदीव के अंदर ही एज ए कॉमर्शियल आइलैंड के रूप में। जापान देखिए, जापान जो है, जापान, भारत, यूएसए, इनके बीच में मालाबार युद्ध अभ्यास किया जाता है। मालाबार जो युद्ध अभ्यास है वो किया जाता है। भारत और बांग्लादेश के बीच में संप्रीति, याद रखना, संप्रीति जो युद्ध अभ्यास है इसका आयोजन किया जाता है। श्रीलंका और भारत के बीच में सिलिनेक्स, सिलिनेक्स जो युद्ध अभ्यास है उसको कंडक्ट करवाया जाता है। यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि इस युद्ध अभ्यास का ग्यारहवां संस्करण है जो कि मालदीव के कद्दू आइलैंड के अंदर कंडक्ट करवाया गया है। क्या पर्पस होता है इनका? पर्पस यही तो होता है कि कैसे भी हम लोग टेररिज्म जो एक्टिविटीज हैं उनको रोका जाए, जो भी स्मगलिंग होती है थ्रू सी वे उसको रोका जाए। तो ऐसे तमाम जितने भी तालमेल हैं, कोऑर्डिनेशन है, उसको कंप्लीट करने के लिए ही ये अभ्यास जो है वो करवाए जाते हैं। ग्यारहवां संस्करण इसका आयोजन करवाया गया है। तो भारत से जब हम लोग चलेंगे साउथ में, तो दक्षिण में हिंद महासागर में स्थित है मालदीव्स, और मालदीव जो है वो कई द्वीपों से मिलकर बना है। तो यहाँ पर आप लोग सबसे छोटा जो आइलैंड देख रहे हैं इसको कहा जाता है कद्दू आइलैंड, और मालदीव की कैपिटल क्या है? माले इसकी कैपिटल है। तो अभी रिसेंटली दोस्ती जो चला था वो इंडिया, श्रीलंका और मालदीव्स के बीच में ट्राइलेटरल एक एक्सरसाइज जो है वो भी कंडक्ट करवाई गई थी। किस राज्य की सरकार ने महिलाओं के लिए बैक टू वर्क योजना को लॉन्च किया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना है। मैं ये कह सकता हूं कि इस योजना के तहत कई महिलाएं जो हैं उनको राहत मिलेगी। और निजी क्षेत्र में सबसे बड़ा जो डर रहता है वो ये रहता है कि जॉब सिक्योर नहीं होता।
सीधे सीधे तौर पर हम लोग कहें कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर जो भी ऑनर होता है, सीईओ होता है, मैनेजर होता है, चमचागिरी जो है वो उनकी की जाती है। और चमचागिरी कौन करते हैं? जिनके पास में स्किल्स नहीं रहते। लेकिन यहाँ पर जॉब खोने का डर जो है वो भी प्राइवेट सेक्टर के अंदर बना रहता है। तो मैनेजर है, सीईओ है, ये क्या करते हैं? जॉब खा जाते हैं उसकी। जैसे उसने दस दिन की छुट्टी की, सप्ताह भर की छुट्टी की, कोई भी प्रॉब्लम हुई तो फिर गई जॉब, ठीक है। तो यहाँ पर महिलाओं के लिए बैक टू वर्क जो स्कीम है ये चलाई गई है राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा। सीएम यहाँ पर कौन है? मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। तो महिलाएँ, मान लीजिए कोई उनकी परिस्थिति है, मान लीजिए वो प्रेग्नेंट है, कोई बीमार है, किसी भी परिस्थिति में कुछ दिन के लिए वो नौकरी छोड़ती हैं, वो अपना जो हॉलिडे है वो लेती हैं, तो वापस से वो जॉब पर लौट सके, वापस अपने वर्क फ्रॉम होम का अवसर उपलब्ध करा सके, इसके लिए ही सरकार ने बैक टू वर्क जो योजना है इसको शुरू किया है। और इस योजना के अंदर जितनी भी डिवोर्स वुमेन्स हैं, ठीक है, इसके साथ में ही मान लीजिए कोई हिंसा से पीड़ित है, उन महिलाओं को क्या दिया जाएगा, इनके अंदर प्राथमिकता दी जाएगी। तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जो हैं उनके द्वारा इस योजना को मंजूरी दी गई है। अगला क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है और भारत के लिए ये यहाँ पर भीम राव लिखा हुआ है, ना कि राम, ठीक है। तो भीमराव, अच्छा भीमराव राम जी लिखा हुआ है, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं, जब राम जी लिखा हुआ था इसको रहने देते हैं हम लोग, वैसे भीमराव अंबेडकर, ठीक है। अच्छा अब देखिए इसको, कोई बात नहीं, रहने दीजिए, राम जी लिखा हुआ है तो। यहाँ पर भीमराव अंबेडकर जी के बारे में समझने की जरूरत है। एक छोटी सी बात मैं आप लोगों को बताता हूँ। भीमराव अंबेडकर के द्वारा मनुस्मृति जो है इसको जलाया गया था। कारण क्या था कि गांधी जी जो थे वो वर्ण व्यवस्था के पक्ष में थे। पहली बात, वर्ण व्यवस्था ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये वर्ण व्यवस्था है। तो गांधी जी इसके पक्ष में थे, भीमराव अंबेडकर इसके विपक्ष में थे, पक्ष में नहीं थे। अब भीमराव अंबेडकर जी ने मनुस्मृति को क्यों जलाया? क्योंकि जब गांधी जी से यह पूछा जाता है कि आप जो है वो वर्ण व्यवस्था के पक्ष में क्यों हैं, तो उनका जवाब होता था कि भारतीय जो ग्रंथ हैं उनमें यह लिखा हुआ है कि ये चार वर्ण व्यवस्थाएँ होनी चाहिए जो कि समाज को सुचारू रूप से चला सकती हैं। लेकिन भीमराव अंबेडकर जी का यह दावा था कि जब ब्राह्मण की उत्पत्ति मस्तिष्क से हुई है ज्ञान के लिए, क्षत्रिय की उप, उस, जो उत्पत्ति है वो हाथों से हुई है रक्षा के लिए, वैश्य की उत्पत्ति जो है वो उदर से हुई है, मतलब पेट से हुई है बिजनेस के लिए, व्यापार के लिए, जबकि जो शूद्र हैं उनकी उत्पत्ति पैरों से हुई है सेवा के लिए। तो भीमराव अंबेडकर जी का ये कहना था कि जब शूद्रों की उत्पत्ति आपने पैरों से ही बता दी है और ये ग्रंथ भी कहते हैं भारतीय ग्रंथ की पैरों से ही उत्पत्ति हुई है, तो पहले ही आप लोगों ने निम्न दर जो है वो दर्जा दे दिया है, तो फिर अब आगे आने वाले समय में जो शूद्र हैं उनकी स्थिति निम्न ही तो रहेगी। इसीलिए जिन ग्रंथों में ऐसा लिखा हुआ था उन ग्रंथों को बात करें हम लोग बेसिकली मनुस्मृति की, तो उसको उन्होंने क्या कर दिया था, जला दिया था। तो यहां पर इनकी पुण्यतिथि जो है वो कब मनाई गई है, यानी कौन सी मनाई गई है, छियासठवीं। और इसको क्या कहा जाता है, महापरिनिर्वाण दिवस कहा जाता है। तो ये जो वर्ड है ये तो बौद्धिज्म में यूज लिया जाता है, यहां पर भीमराव अंबेडकर जी के लिए कैसे यूज लिया जा रहा है? यहां पर देखिए कि महापरिनिर्वाण, इसका अर्थ बौद्ध रिलीजन से है। भीमराव अंबेडकर जी ने डेढ़ लाख जो अनुयायी हैं, जो समर्थक हैं, उनके साथ में बौद्ध धर्म जो है इन, इसको ग्रहण कर लिया था। अच्छा, एक बात और समझिए यहां पर, भीमराव अंबेडकर, जैसे मान लीजिए कि कोई व्यक्ति जो है वो शूद्र, या मान लीजिए कि किसी कैटेगरी से बिलोंग करता है, मैं एग्जांपल देता हूं, इसको आप लोगों को अदरवाइज नहीं लेना है, बिल्कुल प्रैक्टिकल एग्जांपल मैं आप लोगों के सामने यहां पर रखता हूं। एससी और एसटी का कोई व्यक्ति है, मान लीजिए एसटी का कोई व्यक्ति है, वो मान लीजिए कि उसने ब्राह्मण धर्म जो है उसको स्वीकार कर लिया है। अब ब्राह्मण धर्म स्वीकार कर लिया है तो जो अपने ही वर्ग के अंदर पहले से ही उन यातनाओं का शिकार था, तो इस चीज का क्या दावा है कि यदि वो अपना धर्म परिवर्तन करेगा तो वहां पर उसको एक अच्छा देखा जाएगा, क्योंकि बन तो वो ब्राह्मण चुका है, लेकिन उस क्षेत्र के अंदर भी, उस व्यवस्था के अंदर भी वो सबसे निम्न गिना जाता है। यहां पर भीमराव अंबेडकर के और उनके अनुयायी के साथ भी तो यही हुआ, जब उन्होंने बौद्ध धर्म जो है उसको स्वीकार कर लिया, तो बौद्ध धर्म में स्वीकार करने के बाद उनकी स्थिति वहां पर भी बिल्कुल निम्न हो गई। समझ गए आप लोग? तो यहां पर इनके ऊपर आक्षेप भी ये लगता है, आरोप भी लगता है कि जब इन्होंने बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया और वहां पर जाकर भी इनकी निम्न स्थिति थी, तो क्या इनकी स्थिति में सुधार हुआ? यदि आप लोगों को ये बात कमेंट समझ में आ गई है तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइए कि क्या आपको इसमें समझ में आ चुका है, और यदि नहीं समझ में आया है तो फिर भी मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, आपका जो भी प्रश्न हो जरूर बताइएगा। तो महापरिनिर्वाण दिवस किसको कहते हैं? जिस दिन मोक्ष की प्राप्ति होती है उस दिन, ठीक है। तो महापरिनिर्वाण दिवस जो है वो मनाया जाता है। तो इनका जन्म 14 अप्रैल उन्नीस सौ, अठारह सौ इक्यानवे को मध्य प्रदेश के महू के अंदर हुआ था, महार जाति में, और भारतीय संविधान के शिल्पकार जो है वो इनको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन गजब इंपॉर्टेंट है, ये आएगा एग्जाम के अंदर, ये मान के चलना कि एक ना एक एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा।
Junior men's hockey world cup जो है इसका खिताब रिसेंटली किसके द्वारा जीता गया है? कौन जीता है बताएँगे आप लोग? देखिए junior men's hockey world cup जो है इसका खिताब अर्जेंटीना ने रिसेंटली जीत लिया है। किसको हराकर? जर्मनी को हराकर। अच्छा, आंसर टिक नहीं किया है मैंने, तो यहाँ पर अर्जेंटीना ने जीत लिया है जर्मनी को हराकर। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अर्जेंटीना ने जूनियर हॉकी विश्व कप 2021 का खिताब जीत लिया है। भुवनेश्वर के कलिंग स्टेडियम के अंदर ये जो मैच है वो खेला गया था। जर्मनी को 4-2 से हराया गया। अर्जेंटीना का यह दूसरा खिताब था और इससे पहले टीम 2005 में भी यह खिताब जो है वो हासिल कर चुकी है, जबकि जर्मनी जो है वो 6 बार चैंपियन रह चुकी है। विजेता अर्जेंटीना, उप विजेता जो है वो जर्मनी रही है। ठीक है, तो उड़ीसा जो है ये अपना उत्कल दिवस मनाती है कब? 1 अप्रैल को। तो उड़ीसा के अंदर 1 अप्रैल को उत्कल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, सेमेरू ज्वालामुखी जो है रिसेंटली यहाँ पर एक्सप्लोजन हुआ है और यहाँ पर कहाँ स्थित है ये जावा द्वीप? इजी क्वेश्चन है, इंडोनेशिया। जावा द्वीप नहीं आता तो फिर ये क्वेश्चन टिपिकल हो जाता, लेकिन जावा द्वीप आ चुका है तो इंडोनेशिया करेक्ट आंसर है। इंडोनेशिया जो है वो कई द्वीपों से मिलकर बना है, जैसे हम लोग कहें सुमात्रा, जैसे हम लोग कहें बाली, फिर है जावा, फिर है ईरियन जया, ऐसे कई आइलैंड से मिलकर बना है इंडोनेशिया। और सुमात्रा जो है ये विश्व का सबसे ज्यादा फर्टिलाइज आइलैंड है, विश्व का सबसे ज्यादा जो जहाँ पर कृषि होती है, एग्रीकल्चर जो होती है वो कौन सा है? सुमात्रा है। जावा जो है ये विश्व का सर्वाधिक मुस्लिम जनसंख्या वाला द्वीपीय, ठीक है, तो द्वीपीय स्थान है। तो इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता, जो कि कौन से द्वीप पर स्थित है? जावा द्वीप के ऊपर स्थित है। ठीक है, देखिए इंडोनेशिया ने डिसाइड किया था कि हम अपनी कैपिटल जो है वो जकार्ता से बदलकर कालीमंतान करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि ये जकार्ता जो है वो धीरे-धीरे अब पानी के अंदर डूबता हुआ जा रहा है, इसलिए इंडोनेशिया की कैपिटल आगे आने वाले समय में कालीमंतान हो सकती है। तो इंडोनेशिया के जावा द्वीप के सुमेरु जो ज्वालामुखी के अंदर एक साल बाद जो है वो दूसरा विस्फोट हुआ है। हालात जो है वो काफी यहाँ पर खराब हो चुके हैं। एक व्यक्ति की मौत हुई है, 41 लोग घायल यहाँ पर हुए हैं। राहत बचाव कार्य जो है वो चल रहा है। फिर देखिए ज्वालामुखी का कि कब जो आकार है, यानी कि इनका मुँह जो है उसको क्रेटर कहा जाता है। ये वर्ड से आप लोग फैमिलियर होंगे, मुझे पता है, जानते होंगे इन वर्ड को। जैसे ये जो है ये ज्वालामुखी है, तो ऊपर का जो ये जो पोर्शन है इसको क्रेटर कहा जाता है, और जब इसमें पानी जमा हो जाता है तो क्रेटर लेक जो है, क्रेटर झील इसको कहा जाता है। विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी किलामू ये कहां पर स्थित है? ये हवाई आइलैंड पर स्थित है। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी जो है वो भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहलाता है। विश्व का सबसे ऊँचा ज्वालामुखी माउंट कोटोपैक्सी और लंबे समय तक शांत रहे विस्फोट होने के बाद ज्वालामुखी को प्रसुप्त ज्वालामुखी कहते हैं। बैरन आइलैंड भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है और विश्व का सबसे विशाल ज्वालामुखी कौन सा है? मोनोलाओ। ये एग्जाम में आ चुका है, याद कर लेंगे इसको। यदि याद कर लेंगे तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि विश्व का सबसे बड़ा ज्वालामुखी कौन सा है। यही नाम आपको कमेंट करना है ताकि आप लोग को आंसर जो है वो याद हो जाए। अगला क्वेश्चन देखिए, देश का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब जो है वो कौन सा राज्य बना है? तो रिसेंटली यहाँ पर जो स्टेट जीडीपी है उसमें काफी सुधार हुआ, किसके कारण? मैन्युफैक्चरिंग को लेकर, और मैन्युफैक्चरिंग मैक्सिमम किया गया है कहां पर? गुजरात के अंदर। तो मैन्युफैक्चरिंग हब जो है वो गुजरात राज्य बन चुका है और इसने महाराष्ट्र को पीछे छोड़ दिया है। आंकड़ों से पता चला है कि गुजरात ने वित्त वर्ष 2012 से वित्त वर्ष 2020 के बीच मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर लगभग 15.9% जो है उससे बढ़कर 5.11 लाख करोड़ रुपए जो है वो हो गया है। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा यानी कि प्रोडक्ट्स निर्मित हुए हैं, सर्विसेज जो हैं ये सप्लाई हुई हैं, तो गुजरात मैन्युफैक्चरिंग हब जो है वो बन चुका है। अगला क्वेश्चन देखिए, कोवैक्सीन के बाद जायकोव डी दूसरा स्वदेशी टीका हाल ही में भारत के कितने राज्यों में लॉन्च किया गया है? तो सात राज्यों में लॉन्च कर दिया गया है। क्या फर्क है इसके अंदर? देखिए, अभी जो वैक्सीन चलाई आ रही है उनको आरएनए बेस्ड वैक्सीन कहा जाता है, और लेकिन जायकोव डी क्या है? डीएनए आधारित वैक्सीन है। डीएनए आधारित वैक्सीन है क्योंकि कोरोना जो है वो सिंगल हेलिकल आरएनए वायरस होता है, फिर इसको कन्वर्ट किया जाता है डीएनए के अंदर, कई रेप्लिकाज इसकी बनाई जाती हैं आरटीपीसीआर टेक्निक के through, reverse transcription polymerase chain reaction के थ्रू कई इनकी ट्रांसक्रिप्शन, ये जो कई कॉपीज जो है वो बनाई जाती हैं, और डीएनए आधारित वैक्सीन जो है जायकोव डी। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, ये जो वैक्सीन है इसमें निडल का यूज नहीं किया जाता, और निडल का यूज किए बिना ही, मतलब हम लोग कह सकते हैं कि क्या फिर पाउडर फॉर्म में है, तो बेशक हम लोग कह सकते हैं कि कई फॉर्म्स के अंदर ये अवेलेबल है। तो बेसिकली सात राज्यों के अंदर इसको लॉन्च किया गया है, और यहां पर आप लोग देखिए कि दूसरा स्वदेशी टीका बन चुका है कोवैक्सीन के बाद। जायकोव डी की अनु, अन, जो विशेषता है वो क्या है कि निडल फ्री, निडल लेस जो है ये वैक्सीन है, कोई भी इसमें निडल का यूज नहीं किया गया है। सबसे पहले जायकोव डी वैक्सीन को सात राज्यों के अंदर कौन-कौन से हैं? तमिलनाडु है, बिहार, महाराष्ट्र, झारखंड, पंजाब, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश के अंदर लॉन्च किया गया है। यह टीका केवल 12 से 19 वर्ष की आयु के वर्ग के व्यक्तियों को ही दिया जाएगा और इसमें कोई भी निडल यूज नहीं होगी। एक 28वें दिन और एक 56वें दिन जो है वो टीका लगाया जाता है। जायकोव डी की कीमत तीन सौ छिहत्तर रुपए है।
जाइकोव डी ने छियासठ पॉइंट छह प्रतिशत जो है ये प्रभावशीलता इफेक्टिवनेस जो है ये बताया है। चलिए आज आप लोगों के लिए StudyGlows क्वेश्चन क्या है, देखिए रिवीजन आज हम लोग लेकर नहीं चल रहे हैं। कारण क्या है, क्योंकि आज जो हमने पढ़ा है उसका रिवीजन हम लोग कल करेंगे, क्योंकि दो दिन हमारा सेशन नहीं आया है। कुछ क्वेश्चंस में बढ़ोतरी करूंगा एक दो दिन तक, ताकि पहले वाले क्वेश्चन जो है उनको कवर कर लें। तो क्वेश्चन का आंसर आप लोग को देना है आज कि जो recently national blind T twenty cricket tournament हुआ है 2021 में, ये खिताब किसके द्वारा जीता गया है और कौन सी टीम को हरा कर जीता गया है, ये भी मुझे बताना, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हो, क्विज आप लोग के लिए अवेलेबल हो जाएगा, घबराइए मत, pdf आप लोगों के लिए अवेलेबल करवा दी जाएगी। आज आप लोगों के लिए सारा काम जो है वो कर दिया जाएगा। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आता है। नॉलेज is power, ये हमारी टैगलाइन है। तो चलिए कल मिलेंगे हम लोग बहुत ही बेहतरीन लेक्चर के साथ और कंटिन्यू, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.